पंवासा थाना क्षेत्र में दो लोगों की अलग अलग घटनाओं में मौत हो गई। दोनों शव का जिला अस्पताल में पोस्टमार्टम कराया गया। गत दिवस पंवासा थाना क्षेत्र में रहने वाले पति पत्नी ने अज्ञात कारणों के चलते विवाद के बाद जहर खा लिया। उसी दौरान पति का अंकल घर पहुँचा और दोनों को बेसुध हालत में देखा तो परिजनों को सूचना देकर अस्पताल लाए, जहाँ पति की मृत्यु हो गई। वहीं स्वस्थ होने पर पत्नी को उपचार के बाद छुट्टी दे दी। मामले में पुलिस ने मर्ग कायम कर शव का पीएम कराया है। दीपक पिता उनकारलाल तीस वर्ष निवासी मैक्सी रोड पंवासा मजदूरी करता था। रविवार को उसका पत्नी पूजा से किसी बात को लेकर विवाद हुआ और विवाद बढ़ने पर दीपक ने जहर खा लिया। उसे देखकर पूजा ने भी जहर खा लिया। इसके बाद दोनों की तबीयत बिगड़ गई और घर में उल्टियाँ होने लगी लगे। मनोज व अन्य परिजनों ने दीपक और पूजा को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया, जहाँ दीपक की मृत्यु हो गई, जबकि पूजा की तबीयत ठीक होने पर उसे घर भेज दिया गया। मनोज ने बताया कि करीब 10 साल पहले दीपक और पूजा की शादी हुई थी। उनका कोई बच्चा नहीं है। दोनों के बीच विवाद किस बात को लेकर हुआ इसकी जानकारी नहीं है।
सर पता नहीं हम तो सब काम धंधे गए थे दोनों मियाँ बीवी में क्या हुआ क्या नहीं पता हमारे को भी और कैसे क्या करा उनने। हमारे को तो आस पड़ोस वालों ने खबर करी जब जाकर हम आके आए हॉस्पिटल में हमने उन, उनको एडमिट करा। तो सर भैया की तो डेथ हो गई ना भाभी सही साठ घर पहुँच गई।
इधर दूसरी मौत वाहन की टक्कर से मयूर नगर में रहने वाले छेदीलाल की हुई। वह किराने का सामान लेने के लिए घर से साइकिल लेकर निकले थे। वह पैदल साइकिल हाथ में लेकर सड़क पर जा रहे थे, तभी तेज रफ्तार पीछे से आ रहे ट्रक ने उन्हें टक्कर मार दी। मामले में छेदीलाल की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना की जानकारी लगते ही पुलिस मौके पर पहुँची और ट्रक को जब्त कर कार्रवाई की। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम जिला अस्पताल में कराकर परिजनों को सौंप दिया।
छेदीलाल जी उनका नाम है और वो घर से निकले थे कुछ सामान लेने के लिए घर का और सुमित किराना स्टोर के सामने मक्सी रोड पे एक ट्रक ने उनको टक्कर मारी। वो पैदल जा रहे थे साइकिल लेके और ट्रक तो वहीं स्पॉट पे पकड़ा गया, थाने में खड़ा है।